नमस्कार दोस्तों, फिर स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। मेरा नाम है अंकुर और आज हम बात करेंगे अगर आप एक housekeeper के पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हो, housekeeping असिस्टेंट के लिए अप्लाई कर रहे हो, तो इंटरव्यू में आपसे क्या सवाल पूछे जा सकते हैं और उनका जवाब कैसे देना है। मैंने पिछला एक वीडियो बनाया था जहाँ पे मैंने बताया था कि housekeeper का काम क्या होता है, उसको आपने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया है, सो thank you. अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए। और चलिए हम देखते हैं क्या सवाल पूछे जाएंगे आपसे इस इंटरव्यू में। आपके स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेस क्या है, आपने पिछली नौकरी क्यों छोड़ी, पाँच साल में आप कहाँ पहुँचना चाहते हो, आप इस कंपनी में काम क्यों करना चाहते हो। ऐसे कई सारे कॉमन एच आर के सवाल पूछे जाते हैं, जैसे कि tell me something about yourself. So इन सवालों के जवाब जो है, इन सब का मैंने एक इंडिविजुअल वीडियो बना दिया है। सो हर इंटरव्यू वीडियो में मुझे ये कॉमन क्वेश्चंस का जवाब न देना पड़े। सो उनका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन और ऊपर आई बटन में आपको दे दूंगा। तो कॉमन एच आर क्वेश्चंस जो है वो तो आप संभाल लेंगे, लेकिन अगर आप housekeeper बन रहे हैं तो आपसे क्या पूछा जाएगा। पहला तो आपसे पूछा जा सकता है कि housekeeping अटेंडेंट का काम क्या होता है, क्या आप इस काम को समझते हैं। मेरा पिछला वीडियो आप देखेंगे तो ऑफकोर्स आप काम समझ चुके होंगे, लेकिन तीन ब्रॉड कैटेगरीज है। पहला, रूम के अंदर का काम। रूम के अंदर जो है सफाई होना, लिनन बराबर से ऑर्गेनाइज होना, वॉशरूम बाथरूम बराबर से क्लीन करना, कोई अगर उसमें टॉयलेटरीज हो, सामान हो, उसे रिप्लेस करना हो तो उसे रिप्लेस करना, टावल, चद्दर, कोई भी चीज़ के गेस्ट को ज़रूरत हो उन्हें मिल जाना चाहिए, कोई कंप्लेन नहीं होनी चाहिए। पर्दे, विंडोज़, इनकी क्लीनिंग भी इसी का पार्ट है और डस्टबिन क्लियर करना भी इसी का पार्ट है। तो ये हुआ एक जो आपके रूम रिलेटेड काम है। फिर कॉमन एरिया होते हैं होटल या गेस्ट हाउस के, कारपेट्स हो सकते हैं, एलिवेटर्स हो सकते हैं, वहाँ पर इक्विपमेंट या जो भी वैक्यूमिंग वैक्यूमिंग करना है उसे सही तरीके से करना आपका दूसरा काम हुआ। और तीसरा काम जो है कॉमन एरियाज है, लॉन है, उनका ध्यान रखना। और चौथा, अगर ड्यूटी हो तो जो भी इक्विपमेंट, सामान आपको चीज़ें दी जा रही है रूम में रखने के लिए, वो चीज़ें जो है बराबर से आपको मेंटेन करनी है और स्टोर रूम तक पहुंचानी है, उनका मेंटेनेंस बराबर रखना है, उसमें कोई प्रॉब्लम हो तो आपको रिपोर्ट करना है। एक चीज़ और ऐड करनी हो तो ये भरोसे वाला काम है, गेस्ट को कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। गेस्ट कोई चीज़ अगर रूम में भूल गया हो तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप उसे सेफली कलेक्ट करके रिसेप्शन में दे दें। How do you manage all your work in a single day? एक ही दिन में आप अपना सारा काम कैसे पूरा कर लेते हो? तो इसका जवाब देते समय आपको बताना है कि आप जो है काम प्रायोरिटाइज करने में बड़े अच्छे हो, कि आपको पता है कौन सा काम अर्जेंट है और कौन सा थोड़ा सा अर्जेंट काम पूरा होने के बाद कर सकते हैं। जैसे गेस्ट की कोई कंप्लेंट आए या गेस्ट को कोई अर्जेंट रिक्वेस्ट हो तो वो प्रायोरिटी नंबर वन हो जाता है। बाकी काम जो हो जैसे कॉमन एरियाज में कुछ क्लीनिंग करना है वो प्रायोरिटी नंबर टू हो जाता है। दूसरा जो है आप बताएंगे कि आप टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, आपको पता है एक के बाद एक दूसरे काम लाइंड अप है, सो आप काम के समय सिर्फ काम करते हैं और दूसरी चीज़ों में अपना वक्त ज़ाया नहीं करते हैं। और तीसरी जो है आप कह सकते हैं कि आप मल्टीटास्किंग में अच्छे हैं और आप चेकलिस्ट मेंटेन करते हैं।
तो दोनों चीज़ कहना ज़रूरी है। पहला, आप बताइए कि आप मल्टीटास्किंग में अच्छे हैं कि बहुत सारे काम एक साथ आ जाए तो आप उन्हें संभाल सकते हैं। और दूसरा, बहुत सारे काम अगर एक दिन में करने हो तो आप चेकलिस्ट बनाते हो कि कौन सा कौन सा काम करना है कि कोई काम आप भूल ना जाओ। तो चीज़ों को याद रखने के लिए आप चेकलिस्ट बनाते हैं। तो ये चीज़ें आप कहेंगे तो इंटरव्यूअर जो है सेटिस्फाई हो जाएगा कि जी हाँ, आप बहुत सारा जो है dynamic काम एक दिन में हैंडल कर सकते हैं। आपसे पूछा जा सकता है, are you familiar with chemical cleaning processes? Chemical से जो क्लीनिंग होती है क्या आपको वो आता है? केमिकल्स का सही यूज़ आता है, नहीं आता है? अगर आपने उस बारे में सीखा है, पहले यूज़ किया है तो हाँ बताइए, वरना आप बता दीजिए कि इसके बारे में आप सीख सकते हैं अगर कंपनी सिखाएगी तो। बड़ा सिंपल सा है, आता है तो बताओ, नहीं आता है मत बताओ। Explain me a time when your work was criticised. आपकी आलोचना की गई थी, आपके काम की आलोचना की गई थी और आपने उस सिचुएशन को कैसे संभाला। सो, बड़ा सिंपल है, आप अगर आपके साथ कोई इंसिडेंट हुआ है तो आप बताइए, जैसे कि आपके सीनियर ने आपको बताया कि आप विंडोज़ या कारपेट बराबर से क्लीन नहीं कर रहे हो, फिर आप बताइए कि आपने कैसे इम्प्रूव किया, कोई सीनियर से, कोई अपने कलीग से सीखा अपने काम, यूट्यूब से सीखा अपने काम और उस काम में आप अच्छे हो गए। या फिर अगर आप स्टूडेंट रहे, अगर आप फ्रेशर हो तो आप बताइए कि कॉलेज में कोई सब्जेक्ट में या कॉलेज में किसी चीज़ में या आपके हॉस्पिटैलिटी क्लास में आप कहीं पे कुछ पीछे रह गए थे, उसमें आपने कैसे अपने आप को इम्प्रूव किया, आप इस बारे में बताइए। अगला सवाल, how do you react if you are given a job that is not in your job description? अगर गेस्ट आपसे कुछ ऐसा कह दे या आपका मैनेजर आपसे कुछ ऐसा कह दे जो आपके काम में आता ही नहीं है, तो आप कैसे रिएक्ट करेंगे? इसका आपको बहुत इंपॉर्टेंट जवाब दे रहा हूँ मैं। ये हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री है। हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में सिर्फ एक ही रूल है कि गेस्ट की नीड पूरी होनी चाहिए, गेस्ट को इनकन्वीनियंस नहीं होनी चाहिए। तो ये एक dynamic जॉब है, तो आप इस चीज़ को एक्नॉलेज कीजिए इंटरव्यूअर के सामने कि गेस्ट की रिक्वायरमेंट नंबर वन है, उसे पूरा करने के लिए जॉब डिस्क्रिप्शन के बाहर जो करना पड़े हम करेंगे। How do you handle a client who is unhappy with your work and is complaining? तो कोई क्लाइंट आपके क्लीनिंग से या किसी और काम से खुश नहीं है और कंप्लेन कर रहा है, तो उसे आप कैसे संभालेंगे? इसके कुछ स्टेप्स है। पहला, आप क्लाइंट की बात अच्छे से सुनेंगे, आप उन्हें बीच में काटेंगे नहीं, टोकेंगे नहीं, उनकी पूरी बात सुनेंगे। तो आप पूरी बात सुनेंगे क्लाइंट की। दूसरी बात जो है, आप समझेंगे कि आपको क्या करेक्शन करना है। और तीसरा, अगर वो करेक्शन आप खुद नहीं कर सकते तो आप किसी कलीग को या मैनेजर को, सुपरवाइज़र को बुलाकर तुरंत उस प्रॉब्लम को सॉल्व करवाएंगे। लेकिन आप प्रॉब्लम को दबाने की, छुपाने की, अपने आप को गलत ना बताने की कोई कोशिश नहीं करेंगे। गेस्ट को अगर कंप्लेंट है तो उसे सॉल्व करना एकमात्र आपका गोल होगा। आप अच्छे दिख रहे हो, बुरे दिख रहे हो, इसकी कोई जो है वैल्यू नहीं है। वैल्यू है कि क्लाइंट हैप्पी था या नहीं था। Do you like working in a team? क्या आपको एक टीम में काम करना पसंद है? देखिए, टीम में काम करना हर किसी को पसंद नहीं होता, लेकिन इंटरव्यू में हमेशा कहना होता है कि टीम वर्क इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम सबकी जो है कोशिश ही यही होती है कि हम टीम में अच्छे से काम करें।
अगर आपको टीम वर्क में थोड़ी परेशानी भी होती है तो आप उन अच्छी चीज़ों को जानिए जो टीम वर्क से हम सीखते हैं। जैसे कि कोई चीज़ में अगर आपके कलीग अच्छे हैं तो आप उनसे सीख सकते हैं। अगर कोई काम आपसे पूरा नहीं हुआ, अगर अच्छा टीम वर्क है तो आपके कलीग संभाल लेंगे। एक दूसरे को हम पुश कर सकते हैं अपना काम बेहतर करने के लिए। और अगर हम अपना काम इस तरह डिवाइड करें कि हर कोई वो काम करे जिसमें वो स्पेशलाइज्ड है, तो टीम साथ में मिलकर ज़्यादा काम कर सकती है। इसीलिए टीम वर्क की वैल्यू करना ज़रूरी है, स्पेशली इस इंडस्ट्री में। अगला आपसे पूछा जा सकता है कि क्या कस्टमर सर्विस और कम्युनिकेशन स्किल्स आपके housekeeper के काम में ज़रूरी है? इसका जवाब है बिल्कुल हाँ। अगर आप एक housekeeper है तो अक्सर आप कस्टमर्स या क्लाइंट से इंटरेक्ट करेंगे, उन वो कोई सर्विस मांग सकते हैं आपको, तो आपको सर्विस देना है। वो कोई चीज़ मांगे तो आप उससे एक दो चीज़ ज़्यादा ही लाके उन्हें ऑफ़र कीजिए कि समझो उन्होंने टूथब्रश या कंघी मांगी तो आप साबुन भी लाकर ऑफ़र कीजिए कि क्या आपको इसकी ज़रूरत है। सो कस्टमर सर्विस और कम्युनिकेशन स्किल्स दोनों चीज़ इंपॉर्टेंट है। कम्युनिकेशन सिर्फ चीज़ें कहने के बारे में नहीं होता है, सुनने के बारे में भी होता है। देखिए, कस्टमर सर्विस के बारे में भी मैंने कई सारे वीडियो बनाए हैं, लेकिन कम्युनिकेशन स्किल्स अगर आपको सीखना है स्पेशली इस इंडस्ट्री में, तो मैं आपको एक वीडियो दे रहा हूँ मीनाक्षी मैडम का, आप उनका वीडियो देखिए, उनका चैनल फॉलो कीजिए, आप बहुत अच्छे से सीख जाएंगे कम्युनिकेशन स्किल्स। अगर आपको आपके कम्युनिकेशन स्किल्स और इंग्लिश को इम्प्रूव करना है तो उसके लिए भी कुछ वीडियोस मैं आपको दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में, उसे फॉलो करके आप अपना कम्युनिकेशन, इंग्लिश, क्लाइंट हैंडलिंग, इन सारे स्किल्स को जो है इम्प्रूव कर सकते हैं। जब आप housekeeping के इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो एक चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप जिस इंस्टीट्यूशन में, जिस कंपनी में जा रहे हैं इंटरव्यू के लिए, उसके बारे में सीखिए, उसकी सर्विस कैसी है, वहाँ कैसे लोग काम करते हैं, उनके बारे में जांच करके जाइए। तो थोड़े अपने आप को इन्फॉर्म्ड करके फिर जाइए कि आपको पता होना चाहिए कि वहाँ पे काम किस तरीके से होता है, किस लेवल का होता है, कि इंटरव्यू में आप जो है ऑफ गार्ड ना हो जाओ, आपको पता हो क्या एक्सपेक्ट करना है। हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री पर मेरे कई सारे वीडियोज़ हैं, उन्हें ज़रूर देखिएगा। कोई सवाल हो कमेंट्स में पूछिए। अगर कोई और कुछ सवाल पूछ रहा है कमेंट्स पर तो आप उसका जवाब दीजिए अगर आप हेल्प कर सकते हैं तो। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। आपके करियर के लिए ऐसे ही अच्छे वीडियोस मैं बनाता रहूँगा।